ओम नमाशिवाय अभिक जेष्ट मास क्रिष्ण प्रक्ष शुक्रवार नौमी तिथी दोपहर डेड़ वजे तक लगी रहेगी तद पस्चात दश्मी तिथी प्रारम हो जाएगी चंद्रमा उत्रा भादपद नक्षतर में रात्री ग्यारा बजे तक चलते रहेंगे जिसके नक्षतर स्वामी सनी देव हैं उत्रा भादपद नक्षतर में जन्मे जातक सुनदर, बलवान, सातिक, धनी और साहसी होते हैं ये अत्यधिक समवेदन सील, दार्शनिक, घर्म निर्पेक्ष और शांत प्रेमी सोच विचार कर कारे करने वाले स्वतंत्र और मौलिक विचारधारा के होते हैं ऐसे जातक उन्नती, गामी, विशेश सम्मान प्राप्त करने वाले और समाज में गौरों के प्रतीक होते हैं यदि सहीयोगी लगन रहा, शनी और ब्रिहस्पती की इस्थिती अनकूल रही तो पूर सफल होंगे चंद्रमा आज मीन राशी में चलते रहेंगे, जिसके राशी स्वामी ब्रिहस्पती देगा है मेश राशी के जातकों के लिए बिशलेशन करने की प्रवरिती बढ़ेगी सामन्जस बिठाने की छमता में विकास होगा प्रभावशाली व्यक्तियों से मुलाकात और सरगारी कामकाज से लाव की इस्थिती बनी रहेगी कामकाज में प्रगती के अउसर मिलेंगे और अधिकारियों का सहीयोग बना रहेगा नीजी सम्मंदों में सुधार और पारिवारिक माहौल में हर्ष की स्थिती बनी रहेगी वैवाहिक प्रस्ताओं के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा आर्थिक लाग मन मुताबिक बना रहेगा बिद्ध्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा प्रयास जारी रखें ब्रिश राशिके जातकों के लिए चली आ रही अर्चने समाप्थ होगी कारी ओजनाओं का विस्तार होगा आर्थिक लाव सामाने रहेगा धन सम्बंदी मामलों में खर्च की स्थिती बनी रहेगी अपने नीजी संसाधनों और संतान सम्बंदी दायित्यों पर खर्च का संकेत मिलता है आपके प्रयासों में कारिशेली और आत्मिश्वास में उतार चढ़ाव सम्भावित है नेजी संबन्द प्रगाड होंगे और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन निकूल रहेगा विद्ध्यार्थी अध्यान अध्यापन में प्रियास जारी रखें साथ ही स्वास संबन्दी जटिलताओं पर आवस्चत सावधानी बनाए रखें मित्वन डाशी के जातकों के लिए सूर्य और बुद्ध की यूती आंतरिक पिरणा को बढ़ावा देगी कारे छमता में विद्धी होगी और मानसी कस्तर पर अधिक और जावान महसूस करेंगे सरकारी काम काज में लाव मिलेगा और ब्यावसाई गटविधियों में बढ़ोतरी होगी सासन सत्ताव अधिकारियों का सहीवग बना रहेगा आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा और रचनात्मक प्रयास सार्थक होगे बिद्यातियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता के संकेत मिलते हैं मगर स्वास संबंदी आवस्टक सावधानी रखनी चाहिए पारिवारिक प्रतिष्ठा में बृद्धी होगी करक राशी के जात्कों के कारेश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् जटिलताओं पर आवस्टक सावधानी बनाए रखें विद्ध्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिध्ध होगा और धार्मिक भावना में बृध्धी होगी सिंग रासि के जात्कों को कारेच छेतर में इस्थिर्था बनी रहेगी और विकास का मौका मिलेगा नई कारियोजनाओं के प्रस्ताओं लावदायक सिध्ध होंगे और साजेदारी सफल रहेगी सरकारी कामकाज में रूची बढ़ेगी और सासन सब्ताव अधिकारियों की प्रिणा बनी रहेगी मगर कुछ कामों में रुकावट का संकेत मिलता है और संबंधित मामलों में यात्रा संभावित है आर्थिक पक्सामान वहेगा मगरस्वास सम्द्धी जटिलताओं में सावधानी बरते और खान पांसायमित रखे विद्ध्यातियों के लिए आज का दिल मेहनत वाला होगा सकारात्मक प्रयास जारी रखे कन्यारास के जात्कों के लिए कारेच्षित की ततपरता बनी रहेगी और विकास के नय मार्गों का स्रिजन होगा आपका दिड़ विश्वास और इच्छा सक्ती हर काम को सरल बनाने में सक्षम होगी आठिक लाव मन मुताविक मिलता जाएगा और रुके हुए काम संपन्ध होंगे साजेदारी के काम में लाव संभव है और नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा वैवाहिक मामलों में सफलता का संकेत मिलता है मगर फास संबंधी मामलों में जटिलताएं संभावित है आवसक सावधानी बनाए रखें विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा सकारात्मक प्रयास जारी रखें तुला राशी के जात्कों के लिए कारिछित में आ रही अरचने खत्म होंगी और सकारात्मक प्रयाणा बनी रहेगी आवसक संसाधनों में गृध्धी होगी और विकास के नयग मार्ग मिलेंगे गुरु मंगल और सुक्र का आपसी सहयोग उत्थान का संकेत देता है मगर कुछ मामलों में नकारात्मक विचारों का उतार चड़ाव संभावित है और कारे छमता प्रभावित होगी मगर आथिक लाव के उसर मिलते जाएंगे पारिवारिक प्रणा का लाव मिलेगा और साचेदारी सफल रहेगी निद्याधियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा सफलता संभावित है ब्रिश्चिक रास के जात्कों के लिए प्रयासों का दोर जारी रहेगा और रचनात्मक क्रियाशीलता बनी रहेगी मन मुताविक काम होते जाएंगे आपके सहयोगी ग्रहों की सुभता जारी रहेगी कारे छेदर का बिस्तार होगा मगर परिश्रम की प्रवरित्ती बनाए रखें मन के नकारात्मक विचारों को दूर रखें आठिक पक्ष सामान रहेगा साजेदारी के मामलों में सहयोग मिलेगा संतान संबंधी जायत्य की पूर्ती होगी और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकुल रहेगा बिध्याथी अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें सफलता मिलेगी धनुराशिक के जात्कों को मेहनत और संगर्ष करने की प्रवृत्ती बनी रहेगी और रुके हुए कामों में सफलता मिलेगी हुमारी की प्रखरता में बिध्धी होगी और सौभाविक रूप से पेश आने का तरीका बदलेगा कारे छेतर में सहयोग जारी रहेगा आर्थिक लाव के नए उसर मिलते जाएंगे और साजेदारी के कामों में ही लाव संभव है मगर कुछ मामलों में मानसिक दबाव महसूस होगा और कारे छमता प्रभावित हो सकती है आए संबंधी संसाधनों में विद्धी होगी नीजी संबंध प्रगाड होंगे और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धोगा मगर स्वास संबंधी जटिलताओं पर ध्यान रखना चाहिए मकर राशे के जात्मों का उर्जा अस्तर बड़ा हुआ रहेगा और हर काम में अनुशासन सीलता और प्रभल देरिच्छा सकती बनी रहेगी कारिच्छित में सहीयोग जारी रहेगा नए अनुभव के साथ नए प्रस्ताओं को लागू करने में सफल रहेगे भाग यवस काम पूरे होंगे और आत्म दिश्वास में विद्धी होगी आठिक लाग की निरंतरता बनी रहेगी मगर खर्च की इस्थिती भी संभावित है संतान संबंधी कारे पूरे होंगे और पारिवारिक माहल खुशनुमा महसूस होगा विद्ध्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा और वयवाहिक मामले अनुकूल रहेंगे कुम्बर आशिके जादकों के भाग यवस काम अच्छे होंगे और अचानक धनलाग की संभावना बनती है वाहन, जमीन, इत्यादी, नीजी, निवेस के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा वयवसाय संबंदी मामलों में यात्रा का योग बनता है मगर वयवसाय और कारियोजनाव में अचानक बाधार भी संभावित है और इस्थितियों को ध्यान में रखते हुए वाद विवाद और विरोधियों की साजिस से बचें किसी समारों में सामिल होने का मौका मिलेगा और पारिवारी प्रतिष्ठा में व्रिध्धी होगी विद्याथियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा मेन रासीके जात्कों के लिए आर्थिक सायोग बना रहेगा और लाव के नए अउसर सामने आएंगे रचनात्मक क्रिया सिहलता बनी रहेगी और कारी छेत में सफल रहेगे नई कारी ओजनाओं के प्रस्थाव सामने आएंगे और साजेदारी सफल रहेगी नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा पारिवारिक प्रेणा से लाव में वृद्धी होगी मगन नकरात्मक विचारों से दूर रहे नीजी संबंग प्रगाड होंगे बिद्ध्यार्थियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा प्रयास जारी रखें और स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखें आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाय